स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर आज हम लोग शब्दावली में करने वाले हैं अनेकार्थक शब्द ठीक है तो अनेकार्थक शब्द हम यह शब्दावली से कर रहे हैं अगर आप लोगों को यह बुक चाहिए तो मैं आप लोगों को बता देती हूं आप ल दिये हुए लिंक पर जाकर जो आपको description box में दिया हुआ है वहां जाकर भी आप order कर सकते हैं तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं शब्दावली का आज सैट अगला हम लोग अनेक अर्थक शब्दों का दूसरा सैट करने वाले हैं तो चलिए पहला शब्द है हमारे सामने पह बहुतायत या दिवशक्ती या राक विभूती जिसे हम विभूत कह देते हैं इस तरह से विभूती राक को भी कहते हैं और महिमा में पुरुस तो हमें पता चला कि जो विभूती शब्द है इसके कितने अलग-अलग आर्थ हैं सृष्टी वृध्धी एश्वर बहुतायत दिवशक्ती राक महिमा में पुरुस तो हमें पता चलता है जो नाग शब्द है इसके अर्थ कितने हैं कौन-कौन से अर्थ हैं तो हाथी, सांप, परवत, बादल और वायू का एक भेद ना कहलाता है आगे हम देखते हैं अगला शब्द है हमारा नग नग हम किस-किस को कह सकते हैं तो नग का एक अर्थ होता है परवत नग का एक अर्थ होता है सांप नग का एक अर्थ होता है नगीना नग का एक अर्थ होता है संख्या और नग का एक होता है अहद ठीक है तो अब हमें यहाँ पर पता चलता है कि जो नग एक शब्द है हमारा इसके हमारे कौन-कौन से अर्थ होते हैं तो नग हम परवत को कहते हैं चांप को कहते हैं नगीना को कहते हैं संख्या को कहते हैं और अहद को हम नग कहते हैं ठीक है ये हमें पता चला अब हम आगे बढ़ते हैं अगला point आता है अगला शब्द, अगला शब्द है हमारा अधर, अधर हम किस-किस को कहते हैं, अधर हम कहते हैं होट को, जो होट होते हैं हमारे, अधर हम कहते हैं अंतरिक्ष को, अधर हम कहते हैं तुच्छ को, तुच्छ चीज को या छोटी चीज को हम अधर कहते हैं, बिना आधार का जो होता है, जिसका कोई आधार नहीं होता, उसे अधर कह देते हैं, तो जो और नीचे का, मतलब अधर नीचे का, कोई चीज अगर नीचे है, नीचे की ओर हो गई है, तो उसे भी हम अधर कह देते हैं, तो अधर हमारे जो शब्द है, इसका क्या-क्या अर्थ हो जा कोई नीचे का हो नीचे की तरफ से हो नीचे इस तरफ पे हो तो उसे हम अधर कह देते हैं आगे शब्दाता है हमारा आंक का अर्थ क्या क्या होता है तो आंक कहते हैं हम निसान को कोई भी निसान होता है उसे आंक कह देते हैं पत्रिका का नंबर जो पत्रिकाएं होती है उनक कहते हैं ठीक है वो आता है आंक नाटक का अध्याय जो नाटक होता है उसका एक अध्याय आंक कहलाता है और गोध गोध को भी हम आंक कह देते हैं ठीक है तो आंक शब्द के कितने सारे अर्थ हो गए तो आंक का आर्थ हो गया निसान पत्रिका का नंबर गिंती की संख्या यह यह हमे आक जिसे कहते हैं संख्यया गिंती जो होती है वह नाटक का अध्याय और गोध यह हमारा क्यों को कहलाता है आगे बढ़ते हैं हम अला पॉइंट होता है हमारा रूख टो रूख जो शब्द है यहाँ पर षब्द है रुक ठ्यके रूख रुख का अर्थ होता है चेहरा, रुख का अर्थ होता है रुजहान, कहते हैं किस रुख की हवा है, किस रुख में परिणाम जाएगा, तो मतलब रुजहान, किस तरफ का, ठीक है, मनो भाव रुख को कह देते हैं, सतरंज का एक मोहरा होता है, जो रुख कहलाता है, और सूख सुखा हुआ पेड़ जिसे रूख के नाम से हम जानते हैं तो यहां पर जो रुख शब्द है इसके अर्थ क्या-क्या हो गए तो चहरा रुझान मनोभाव सत्रंज का महरा और सुखा हुआ पेड़ रुख कहलाता है कि आगे शब्द आता है हमारा हर ठीक है हर शब्द के क्या-क्या आर्थ होते हैं तो हर कहते हैं प्रतेग को जैसे खेते हैं हर एक हर एक hybrid आता है जिए इसको भी कहते हैं हर भिन नीचे की संख्या जो होती है जैसे हम बटे में लिखते हैं मालनों हमने एक बटा दो लिखा तो इसे हम कहते हैं अंस और ये हमारा कहलाता है हर तो यानि भिन में जो अंस के नीचे की संख्या होती है उसे हम हर कह देते हैं तो यहाँ पर हमें हर के कितने आर्थ मिलते हैं तो हर का आर्थ है प्रतेक, शिव थरन करने वाला भिन के आंस के नीचे की संख्या ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला शब्द है हमारा द्विज हम किसको कहते हैं द्विज का एक आर्थ होता है पक्षी द्विज का एक आर्थ होता है दात द्विज का एक आर्थ होता है अंडज द्विज का एक आर्थ होता है चंद्रमा और दूज का एक अर्थ होता है प्राणि, ऐसे भी हम दूज कहते हैं उस श्ब्द को जो डू बार जन्म लेता है, ठीख है मतलब उसे कहते हैं जो डू बार जन्म ले रहा है। तो इसमें हां जितने हमें क्या-क्या अर्थ ही यहां पर मिलता है जैसे पक्षी हो गया दान्थ हो गया अंडज हो गया अंडज पक्षी को कहते हैं एक तरह से अंडज मतलब अंडे से जन्म लेने वाला प्राम्मन चंद्रमा और प्राणे यह द्विज कहलाते हैं आगे शब्द है हमारा अब्ज अब्ज जो शब्द है इसके क्या-क्या आर्थ होते हैं अब्ज का एक आर्थ होता है कमल अब्ज का एक आर्थ होता है चंद्रमा अब्ज का एक आर्थ होता है संख और अब्ज का एक आर्थ होता है कपूर तो हमें पता चलता है कि अब्ज के आर्थ हैं कमल चंद्रमा संख और कपूर आगे शब्द है आराम आराम शब्द का एक अर्थ होता है वाटिका ठीक है वाटिका आराम वाटिका को कह देते हैं आराम विश्राम करना जब हम विश्राम करते हैं रेस्ट लेते हैं उसे हम आराम कह देते हैं सुविधा सुविधा को हम आराम कहते हैं कि मुझे इस चीज की सुविधा होगी मतलब मुझे आराम हो गया है और राहत किसी चीज में से राहत प्राप्त होना तो आराम कहलाता है तो आराम शब्द के कितने अर्थ हो गए वाटिका विश्राम सुविधा और राहत और आपकी परिक्षा में यहां से ज्यादा तर प्रशन आता ह कि वाटिका का प्रयावची तो वाटिका का प्रयावची आराम हो जाएगा आराम का प्रयावची वाटिका नहीं है आराम का प्रयावची नहीं होता आराम का अर्थ होता है तो वाटिका का प्रयावची आराम हो जाएगा यह दिहान रखना परिक्षा में आ जाता है आगे ब प्रकार ठीक है क्या होता है प्रकार खर दनुष का शिरा कोटी मतलब हो गया और कोटी का आर्थ हो गया सुरेणी यानी क्रकार और कोटी का आर्थ हो exceptionallyज हो गया करोड कि जैसे आप देखते हैं त्यीर क्रोड़ देवदा आप बोलते हैं तो तो वो 33 करोड देवता नहीं है वो संस्कत में रिखा है 33 कोटी अवो कोटी का मतलब प्रकार से है कि 33 प्रकार के देवता ना कि 33 करोड ठीक है रेकिन हम अर्थ गलत लगा लेते हैं इस वज़ा से अर्थ का अनर्थ हो जाता है तो क्योंकि कोटी शब्दा इसके कई सारे अब आता है शब्द जैसे रस, रस के क्या क्या अर्थ है, रस का अर्थ है अर्क, ठीक है, अर्क, रस का अर्थ निकलता है, रस का अर्थ है रूप, रस का अर्थ है पानी, रस का अर्थ है स्वाद, रस का अर्थ है सत्व, रस का अर्थ है निचोड, जिसे एक तरह से सार निक तो हम यहां पर देख सकते हैं कि जो रस है उसका क्या-क्या अर्थ होता है अर्क, रूप, पानी, स्वाद, सत्व, निचोड, आनंद, धातू की भश्म ठीक है धातू का भश्म लिखा हुआ है धातू की भश्म होता है वैसे विए संस्कत में तो भश्म जो है पुलिंग है हि आगे देखते हैं खग, खग शब्द दिया है खग का अर्थ क्या है खग माने होता है पक्षी और खग का मतलब होता है तारा जो आकास में तारा दिखता है उसे भी हम खग कहते हैं और बान, बान को भी हम खग कहते हैं तो यहां हमें पता चलता है कि खग का आर्थ हो गया पक्षी तारा बान ठीक है यह हमें पता चल जाता है अब आगे बढ़ते हैं आगला शब्द आता है हमारा दक्ष दक्ष का क्या-क्या अर्थ होता है तो दक्ष का अर्थ होता है कुसल जो कहते हैं अरे यह तो बड़ा ही दक्ष है मतलब बहुत कुशल है इस काम में ब्रह्मा के पुत्र का नाम है दक्ष ब्रह्मा जी का पुत्र था उसका नाम दक्ष था तो दक्ष हो गया और चतुर जो चालाक होता है ठीक है उसे दक्ष कह देते हैं और प्रजापती तो प्रजापती वही जो ब्रह्मा जी के पुत्र है उन्हीं का नाम है प्रजापती दक्ष कहते थे उनको ठीक है तो दक्ष का मतलब वहीं पर आगया तो यहां हमें यह पता चलता है कि दक्ष जो है वो क्या है कुशल ब्रह्मा जी के पुत्र का नाम है और चतुर यह दक्ष का अर्थ होता है फिर आगे शब्द है आगार आगार का अर्थ क्या होगा आगार का एक अर्थ ह खान का जयानी जो कोईले की खान नहीं तो वो आगार होता है गैसे और इस्त्रोतerson हमारा आता है कहीन जो सोर्ष एक तरह से इसocy relativelywyni आजाता है अभर मैं यहां पर पता चलता है कि की आगारर शब्द के तींअर्थ हो गए खान कोश और इस्त्रोतerson कंट आगे शब्दाता है हमारा खर, खर शब्द का क्या क्या आर्थ हो सकता है, खर का मतलब होता है गधा, ठीक है, गधे का परिया बची हो जाता है खर, तो खर का एक आर्थ हो गया गधा, खर का एक आर्थ हो गया तिनका, ठीक है, तिनके को कह देते हैं, खर, खर का एक आर्थ हो कड़ा के लिए जो हाथ का कड़ा होता है उसे खर कह देते हैं और दुष्ट व्यक्ति के लिए भी हम खर शब्द का प्रियोग कर देते हैं तो हमें खर शब्द के कितने सारे अर्थ पता चलते हैं खर का अर्थ होता है गधा तिन का प्रखर एक राक्षस का नाम कड़ा और द दूलहा, वर का अर्थ होता है स्रेष्ट, वर का अर्थ होता है वरन करने योग्य, जो वरन करने योग्य है, आगे शब्द होता है वर्दान, वर का अर्थ होता है पती और वर का अर्थ होता है आशिरवाद, तो हम यहाँ पर देखते हैं जो वर शब्द है, इसके अर्थ हमा ठीक है, शब्द है हमारा अगला उर्मी, उर्मी का क्या क्या अर्थ हो सकता है, उर्मी का एक अर्थ होता है पीडा, ठीक है, पीडा होना उर्मी कहलाएगा, लहर, किसी तरह की लहर जो होती है, उसे उर्मी कहते हैं, और दुख, दुख होना उर्मी कहलाता है, तो उर्मी के अ समते हो ना अनिक अर्थक स्विए हम होते हैं जो एक से अधिक अर्थ रखने वाले शब्द हर दिन प्रयास करते रहें कि ये शब्द हमारे कैसे इनका क्या-क्या अर्थ होता है तो जब आप डेली अभ्यास करेंगे तो ये आपको याद हो जाएंगे ठीक है तो चलो आज के लिए इतना ही करते हैं फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले सैट के साथ